नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ज्योतिष लाइव में। मैं हूं नंद नीलाक्षकार और मेरे साथ है ज्योतिष सेलिब्रिटी महाज्योतिषाचार्य पंडित के दुबे PADMESH JI. पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो दर्शकों, ज्योतिष लाइव में हम बात करते हैं आगामी पर्व और त्योहारों पर। क्यों भी ना करें, क्योंकि जो ये त्योहार होते हैं, ये जो पर्व होते हैं, ये हम मनुष्यों में ऊर्जा का संचार करते हैं और वैसे भी भारत को त्योहारों का देश भी कहा जाता है। और बात अगर आगामी पर्व की, आगामी त्योहार की बात की जाए तो बहुत ही महत्वपूर्ण पर्व हमारे सामने है बसंत पंचमी का मौका और इसके साथ ही गुप्त नवरात्रि। इन सभी के महत्व को हम जानेंगे, लेकिन शुरुआत करेंगे पंडित जी बसंत पंचमी से। हमारे दर्शकों को बताएं बसंत पंचमी का महत्व और आज के दौर में कितना प्रासंगिक है, कितना सामयिक है ये त्योहार।
बसंत पंचमी की अपने सभी दर्शकों को हम दोनों की ओर से शुभकामनाएं।
जी धन्यवाद पंडित जी, आपने मेरी तरफ से भी शुभकामनाएं दे दी।
बसंत पंचमी है क्या, पहले ये जानना आपके लिए ज़्यादा जरूरी है।
जी।
बसंत से ही आपको लगता है कि बसंत का मौसम आता है, इसलिए बसंत की पंचमी, बसंत। खेतों में फूल खिले हुए हैं, सरसों खिला हुआ है, मौसम में बदलाव है, लेकिन इससे थोड़ा सा परे जाइए।
जी।
ये सप्ताह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, सामान्य नहीं, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
हम्म।
माघ मास का आपको जो पहला पर्व मिलेगा वो है अमावस्या। एक दिन अमावस्या, दूसरे दिन मौनी अमावस्या, दो दिन अमावस्या पड़ गई 30 और 31 को।
जी।
दूसरी चीज गुप्त नवरात्रि है और गुप्त नवरात्रि में बसंत पंचमी है।
जी जी।
बसंत पंचमी को सरस्वती जी का जन्म हुआ था
जी।
उनका हैप्पी बर्थडे है। और जब हैप्पी बर्थडे होता तो आपको अगर आप कुछ देते हैं, आपके बच्चे को कोई कोई चीज़ देता ना, तो आप रिटर्न गिफ्ट देते नहीं देते?
जी। बिल्कुल मिलता है।
तो भगवती से भी रिटर्न गिफ्ट मिलेगा आपको, लेकिन कैसे मिलेगा ये जानना बहुत जरूरी है
जी।
क्योंकि आप जिससे आपको रिटर्न गिफ्ट मिलना उस तक पहुंचना बहुत जरूरी है।
भारत मूलतः सांस्कृतिक धरोहर भारत की है और उसके पीछे विज्ञान और सामाजिक समरसता बनी हुई है।
जी।
सामाजिक समरसता, हम एक साथ गंगा स्नान करते तो आपके बगल में कौन आदमी स्नान कर रहा है आप न जानते हैं और न जानने की इच्छा रखते हैं।
बिल्कुल, सोचते ही नहीं है। जी।
यही सामाजिक समरसता है कि हम समाज में देव स्थान पर, देवभूमि पर हमें जरूरत नहीं है किसी को जानने पर, देव की कृपा सभी पर होती है, कम हो सकती, ज्यादा हो सकती है।
बिल्कुल।
अब कई मान्यताएं हमारे देश के अंदर चली आ रही हैं। पहले तो हम शुरुआत कर रहे हैं अमावस्या से।
हम्म, हम्म।
अमावस्या क्या है? जब सूर्य और चंद्रमा एक ही राशि पर होते हैं तो उस दिन अमावस्या होती है। मकर राशि को बहुत महत्व दिया गया। अभी आपने मकर संक्रांति का पर्व मनाया।
जी हाँ।
संक्रांतियां तो हर महीने होती है, लेकिन मकर राशि को ही सबसे ज्यादा आपने उत्साह के साथ मनाया। ऋतु परिवर्तन होता, सोच में परिवर्तन होता, मौसम में परिवर्तन होता, प्रकृति में परिवर्तन होता, और पकड़ जो परिवर्तन है वो सकारात्मक होता है।
जी।
कहीं न कहीं आपके मन में एक भय रहता है, खास तौर से हिंदुओं के मन में, कि पता नहीं हमने पिछले जन्म में क्या काम खराब किया था जिसके कारण से ही परेशानी हो रही, दाम्पत्य जीवन हो रहा, बेटिया का ब्याह नहीं होता, व्यापार करते बार बार चोट हो जाती है।
जी, जी।
तो ये जो आपके मन में धारणा है, क्यों धारणा आई है? ये जो धारणा है ये हमारे लगातार परंपराओं को, लगातार हम जीवन को जीते हुए। सूर्य चंद्रमा से ऊपर है।
जी।
जो चीज चंद्रमा से ऊपर होगी तो उसकी नीचे वाले में छाया पड़ेगी।
बिल्कुल।
जब छाया पड़ेगी तो उस दिन बिल्कुल धरती, सूर्य और चंद्रमा की जो गति है वो लगभग लगभग बराबर हो जाती है। इसलिए अमावस्या के दिन आपको चंद्रमा का प्रकाश नहीं दिखता। तो प्रकाश जाता कहाँ? चंद्रमा का प्रकाश नहीं दिखता तो वो रिफ्लेक्ट होकर के पितृलोक में चला जाता है।
जी। जी, जी।
पितरों की तृप्ति का पर्व हो जाता है। यानी आपके जो पितृ तृप्त नहीं हुए, क्योंकि मरने के बाद भी क्या है, विज्ञान क्या कहता है,
अमावस्या, जी, जी।
धर्म क्या कहता है, अलग अलग धर्मों की अलग अलग मान्यताएं हैं, हो सकती है, लेकिन हमारे यहाँ पितृपक्ष भी होते हैं। हमारे यहाँ ये मान्यता है कि हम पुनर्जन्म लेते हैं। भगवान कृष्ण ने भी पुनर्जन्म के सिद्धांत को प्रतिपादन किया, तो हमारा पुनर्जन्म विश्वास है, तो पितरों का भी अस्तित्व है।
जी। बिल्कुल।
जब हम जो कुंडली की बात करते हैं तो पितृदोष भी मानते हैं। तो पितृदोष अगर आपकी कुंडली में, हमारे यहाँ ये भी कहा जाता है कि जब हम श्राद्ध कर्म करते हैं, जब हमारे यहाँ किसी परिवार की मृत्यु होती है, तो उसमें जीव को प्रेत योनि से गुजरना होता है और उसका पूजन होता है तेरहवीं तक। मतलब प्रथम दिन से लेकर के तेरहवीं तक जो है जीव प्रेत योनि में न भटक जाए, तो इसका मतलब प्रेत योनि का अस्तित्व माना गया होगा।
जी। भी है, बिल्कुल। जी जी।
भूत प्रेत, तुलसीदास जी ने भी कहा कि हनुमान जी को जब स्मरण करेंगे तो भूत प्रेत का भय भी नहीं रहेगा। तो इस दिन आपको जो है, अगर आपके मन में कहीं भय है कि हमको किसी की छाया के कारण से परेशानी हो रही है, तमाम इस तरह की अगर आपके मन में भ्रम है तमाम प्रकार का, तो उस दिन आप अपने पितरों के लिए पूजन कर सकते हैं, उनसे मुक्ति कर सकते हैं। तीस और इकतीस को, इकतीस एक तारीख, इकतीस तारीख को कर सकते हैं और एक तारीख को जो है उसमें थोड़ा सा आपको सावधानी रखना होगा।
जी जी।
मौनी अमावस्या है, यानी मौन का बहुत बड़ा महत्व है।
जी। हम्म हम्म।
दो तारीख से गुप्त नवरात्रि, आपके मन में आएगा ये नवरात्रि गुप्त क्यों है?
जी। जी।
ये तो हम जानते हैं चैत में होती है और चैत के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से होती है, अश्विन मास के प्रतिपदा शुक्ल पक्ष से होती है,
और जिसे सभी लोग मनाते भी हैं बड़े धूमधाम के साथ। जी जी।
धूमधाम से मनाते। लेकिन इसके अलावा भी दो हैं,
जी।
एक आषाढ़ की और एक माघ की,
जी।
और दोनों शुक्ल पक्ष के। अब चारों नवरात्रियां शुक्ल पक्ष में ही है,
जी जी।
तो उसका कारण यह कि सूर्य का चंद्रमा के साथ में मन का कारक जो है वो चंद्रमा है, और चंद्रमा जब सूर्य के 180 अंश की दूरी पर होगा तो आपकी चिंतन जो होगा सकारात्मक होगा और ऊर्जा को प्राप्त करने की क्षमता आपके अंदर अधिक होगी, इसीलिए शुक्ल पक्ष में ही होते हैं।
जी। जी जी।
उसके पीछे कारण है कि आपका जो सोच है, आपका जो सामर्थ्य है, वो इस कारण से बढ़ जाती है और उसमें आपकी सोच को लाभ मिलता है। गुप्त नवरात्रि दो तारीख से शुरू होगी, नौ तारीख तक है फरवरी के।
जी।
इसमें आपको क्या मिल सकता है, क्या नहीं मिल सकता है।
हम्म। आमतौर पर गुप्त नवरात्रि ये बोला जाता है कि जो गृहस्थ हैं उनके लिए नहीं होता है, लेकिन जिस तरीके से आप बता रहे हैं मुझे लगता है यहाँ पर गृहस्थ के लिए भी काफी कुछ है हासिल करने के लिए।
नंदिनी जी, कुछ चीज़ें हम जानते, कुछ चीज़ें जान करके भी अनजान हो जाते हैं।
जी। अच्छा, जी।
होगा, खत्म हो गई बात, हम जानना ही नहीं चाहते।
जी, जी। हम्म, हम्म। जी।
तो ऐसे ही कुछ तमाम सारी चीज़ें ज़िंदगी के साथ जुड़ी हुई हैं, इनको हम जानते भी हैं और अनजान हो जाते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
गुप्त नवरात्रि क्या है? देवी के तीन स्वरूप हैं, भगवती सरस्वती, भगवती लक्ष्मी और भगवती महाकाली।
जी।
ये तीन स्वरूप ही मूल रूप से आदि शक्ति की जो है, जो ऊर्जा का आदि शक्ति है, उसके तीन स्वरूप है। इन्हीं तीनों स्वरूपों को तीन दिन तीन दिन बांट दिया गया तो तीन त्रिका नौ हो गए।
जी।
तो नौ दिन की जो नवरात्रि होती है वो नौ दिन का विभाजन हो जाता है।
हम्म।
अब इसमें क्या करें, वो तो आपको पता हो गया कि तीन दिन सरस्वती के हो गए, तीन दिन उसके हो गए, और उसमें अलग अलग देवियों का हम नवरात्र में पूजन करते हैं।
जी।
इतना सामान्य लोगों को पता है।
पता है हमें। जी।
ये दो तारीख से जो आ रही है, इसमें बसंत नवरात्रि है। ए, बसंत नवरात्रि नहीं, बसंत पंचमी है।
जी हाँ।
तो जब बसंत पंचमी है तो कहीं ना कहीं बसंत से जुड़ा हुआ पर्व होगा। तो आपका जब मन कमजोर होगा तो आप न तो व्यापार कर पाएंगे, न अच्छी तरह से पर्सनल जिंदगी जी पाएंगे, न अच्छी तरह से व्यापार कर पाएंगे, कुछ भी अच्छी तरह से नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए क्या करें? इसमें दो स्वरूप है। उस दिन बहुत कम लोग जानते हैं या जान करके भी अनजान हो जाते हैं कि श्री पंचमी भी इसे कहते हैं,
जी, बसंत पंचमी को। जी, जी।
बसंत पंचमी, यानी वसंत पंचमी प्लस श्री पंचमी, तो दो पंचमियां हो गई है।
जी।
और दो में किसकी किसकी होती है? सरस्वती की पूजा होती है और महालक्ष्मी की पूजा होती है, एक ही दिन।
एक ही दिन। जी, देखिए लगातार आप जानकारी।
तो आपको पास बुद्धि भी मिलेगी, और जब बुद्धि होगी तो संपत्ति का आपका झगड़ा नहीं होगा, बंटवारा नहीं होगा, तमाम प्रकार की चीज़ों का आप विनाश नहीं करेंगे, जुआ में नहीं हार जाएंगे, सट्टे में नहीं हार जाएंगे जाकर के, या किसी अन्य कारणों से आप अपना विनाश नहीं करेंगे।
जी, जी। जी।
तो संपत्ति सुरक्षित रहे, संपत्ति अर्जित कर सकें और आपका तन और मन सुरक्षित रहे और आपका परिवार सुरक्षित रहे, इसके लिए नवरात्र का गुप्त नवरात्र में पूजन होता और उसमें कोई भी पूजन कर सकते हैं।
जी।
इसमें सामूहिक नहीं है, इंडिविजुअल है, यानी आप खुद अकेले कर सकते हैं।
हम्म।
आपको शोर नहीं मचाना है, आपको कहीं जाकर के पंडाल में नहीं जाना, आपको किसी देवी मंदिर में नहीं जाना, कहीं नहीं जाना, इसलिए आपका अपना निजी है। तो निजी में क्या चीज़ें मिलेगी? बुद्धि।
ज्ञान, विवेक और धन।
जी। तो देखिए जी जी।
और ये अगर तुम्हारे पास दोनों चीज़ें हैं तो आप सब कुछ करने में सामर्थ्यवान हो जाए।
बिल्कुल, देखिए जानकारियां एक के बाद एक मिल रही हैं और यहाँ पर हमारा विजन भी क्लियर हो रहा है हमारे त्योहारों को लेकर के, और ये जो सिलसिला है ये जारी रहेगा, लेकिन यहाँ रुकना होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं मत जाइएगा। ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। ज्योतिष लाइव देख रहे हैं आप और सिलसिलेवार पंडित जी हमें व्रत और त्योहारों के बारे में बता रहे हैं। एक के बाद एक व्रत और त्योहार हमारे सामने आते हैं और यही वजह है कि भारत को कहा जाता है त्योहारों का देश। पंडित जी, जिस तरीके से आपने गुप्त नवरात्रि के बारे में भी बताया, वहीं उसके बाद की अगर बात की जाए तो इस, इसी दौरान नवरात्रि के बीच में ही पड़ेगा बसंत पंचमी का पर्व और मुख्य रूप से माँ सरस्वती को समर्पित होता है ये त्योहार। और ऐसे में अगर पूजन विधि की बात की जाए तो क्या कुछ विधान बताएंगे हमारे दर्शकों को?
आम तौर पर इसमें एक मिट्टी का पात्र ले लेते हैं, उसमें मिट्टी भर देते हैं, आम की बौर लगाते हैं, आम के पत्ते लगाते हैं, गेंदे के पुष्प लगाते हैं, बाली लगाते हैं
जी। जी।
और अपने पूजा के स्थान पर रखते हैं, अपने व्यवसाय के स्थान पर रखते हैं, अपने घर पर रखते हैं, सब जगह रखते हैं, ताकि हमारे ऊपर भगवती की कृपा हो और ऐसी कृपा हो जिससे हम अपना भला कर सकें, अपने समाज का भला कर सकें।
जी।
हमारे समय में कोई ऐसा संकट ना आ जाए जिसमें हम कुछ करने में असमर्थ हो जाएं, चाहे वो स्वास्थ्य का हो, चाहे वो व्यवसाय का हो, तो उसमें करते हैं सुबेरे हम संकल्प लेते हैं और संकल्प के बिना कोई पूजा नहीं होती है।
जी।
संकल्प के साथ साथ में जब हम पूजन समाप्त करते हैं तो संगता देते हैं, चाहे वो हम ब्राह्मणों को संगता दें, चाहे हम अपनी बेटी को संगता दें, चाहे अपने बुआ को संगता दें, चाहे हम अपने बहन को संगता दें। किसी न किसी को संगता का तात्पर्य होता है कुछ पैसे देना, कुछ सामान देना, ताकि आपको देने की एक प्रवृत्ति बनी रहे।
जी। हम्म।
जब तक आपको देने की प्रवृत्ति नहीं रहेगी तो आप दान नहीं कर पाएंगे, और जब दान करेंगे तो उसको कई गुना आपको प्रकृति वापस करती है।
जी।
आप ये कुछ लोग भावुकता में कोई चीज़ दे गए तो भावुकता का दान नहीं है, वो आपके मन का संतोष है कि आप जा रहे थे, आपको लगा कोई आदमी ठिठुर रहा, आपने अपना कोट उतारा, आपने सदरी उतारी, उसको दे दी।
हम्म। जी।
ये आपकी भावुकता है और भावुकता आपको निजी सुख देता है।
हम्म।
दान में संकल्प है और संकल्प लेकर के जब आप कुछ करते हैं तो उसके लिए पूरी तरह से संहिता देना अनिवार्य है, और जब आप संहिता दे देते हैं तो उसका पूर्ण में पर, परिवर्तित हो जाता है। जैसे दूध है, दूध में दही भी छिपा हुआ है, दूध के अंदर घृत भी छिपा हुआ है, लेकिन आपको दिखता नहीं है और न समझ में आता।
जी।
इसी प्रकार से दान के बाद का जो पुण्य है वो आपको तमाम प्रकार के संकटों से, तमाम प्रकार के मुसीबतों से बचाता। पूर्व जन्म में तमाम सारे जो ऋणात्मक आप चीज़ें लेकर के आई हैं उनसे भी आपकी मुक्ति होती है।
जी, तो देखिए बहुत है महत्व। और जिस तरीके से पंडित जी आपने बताया कि क्या कुछ अगर विधान की बात की जाए तो क्या कुछ आप विधान बताएंगे इस दिन पूजन का, और बहुत ज़रूरी हो जाता है यहाँ पर पूजन के दौरान ये जानना कि शुभ मुहूर्त क्या है।
प्रातः पंच, पंचमी प्रातः है, प्रातः से लेकर के इसमें भी हम किस साधना के लिए पूजन करते हैं।
जी।
हमें अपने परिवार का हित करना है, अपना करना है, समाज का करना है, क्या करना है, ये पहले आपके मन में क्लियर होना चाहिए।
हम्म, हम्म।
हम पूजन कर रहे हैं, देखा देखी कर रहे हैं तो कोई अर्थ नहीं है।
जी।
तो अगर आपको आध्यात्मिक उन्नति के लिए पूजन करना है तो सूर्य उदय के 24 मिनट पहले आप पूजन प्रारंभ कर दें
सूर्योदय के। जी जी।
और सूर्य जब निकले उसके 24 मिनट तक जरूर पूजन करें।
जी।
ज़्यादा करें अलग बात है, लेकिन इतना।
हाँ, हाँ।
इसी प्रकार से जैसे सायंकाल प्रदोष काल होता है, 24 मिनट पहले 24 मिनट बाद का जो काल होता है सूर्यास्त के समय, वो प्रदोष काल होता है। इसमें भी ये जो ब्रह्म मुहूर्त का जो श्रेष्ठतम मुहूर्त होता है वो प्रभात काल का, उस काल में आप करते, वहीं से आपका होरा प्रारंभ होता है।
जी।
तो आपका जो जो दिन होगा, दिन के साथ साथ आपने जो संकल्प लिया है वो सार्थक हो जाएगा, क्योंकि ऊर्जा का स्रोत इन दोनों समय में अधिक होता है।
जी।
अब हम करते हैं मुक्ति के लिए कि हमें ऋण से मुक्त होना है, हमें हमारे पितरों के दोष से मुक्त होना है, पितरों के लिए तो हम मध्यान्ह काल से प्रारंभ करते हैं।
हम्म।
मध्यान्ह काल का पूजन ये है कि हम पितरों के ऋण से मुक्त हो रहे हैं, पितरों को अतृप्त है उनको कर रहे हैं, तो पितरों के लिए हम पूजन उस समय करते हैं।
जी।
तो समय का एक मुहूर्त है और इस मुहूर्त पर आप क्या करना चाहते हैं ये आपको लक्ष्य उद्देश्य पहले से पता होना चाहिए कि किस लिए हम पूजन कर रहे हैं।
बिल्कुल।
कर रहे हैं कोई मतलब नहीं।
बिल्कुल, तो क्या कुछ आपका उद्देश्य है इस पर भी निर्भर करता है कि आपके लिए कौन सा मुहूर्त सही होगा, शुभ होगा, और इसकी भी जानकारी पंडित जी ने आपको दी। पंडित जी, बात इस बार की अगर की जाए तो जैसा कि आपने बताया, हम सभी अब समझ रहे हैं कि गुप्त नवरात्रि के बीच बसंत पंचमी का ये पर्व पड़ रहा है। ये जो संयोग है, या यूं पूछूं कि इस बार की बसंत पंचमी का क्या कुछ खास संयोग है?
सूर्य मकर में, शनि के साथ में, बुध और चंद्रमा।
जी।
अब इस पे चार ग्रह हैं, चार ग्रह एक, दो ग्रह एक दूसरे के विरोधी हैं।
जी।
सूर्य और शनि एक दूसरे के विरोधी हैं, बुध और चंद्रमा एक दूसरे के विरोधी हैं।
जी। जी जी।
तो ऋणात्मक और धनात्मक युति है मकर में।
जी।
तो जब आपका बैलेंस कहीं भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है, धनात्मक भी हो सकता है। तो ये इस बार का जो युति है, जो महत्वपूर्ण स्थिति है, वो महत्वपूर्ण स्थिति देश की राजनीति पर भी प्रभाव पड़ेगा, देश के आर्थिक मामलों में पड़ेगा, मौसम पर भी पड़ेगा, स्वास्थ्य पर भी पड़ेगा।
जी जी।
धीरे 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 धीरे, क्योंकि चंद्रमा बहुत लंबे समय तक एक राशि में नहीं रहता, तीस घंटे से ज़्यादा नहीं रहता, तो बुध से चंद्रमा अलग हो जाएगा।
जी।
तो जब बुध से चंद्रमा अलग हो जाएगा तो प्रभाव धनात्मक बढ़ जाएगा।
हम्म हम्म।
यानी उस कालखंड में के पश्चात जो कुछ भी है, लोकतंत्र मजबूत होगा, लोकतंत्र से ही सत्ता प्राप्त होगी। एक बात।
जी।
दूसरी बात, जो सकारात्मक चिंतन के लोग हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा सफलता मिलेगा, वो किसी भी दल के लोग हों,
हम्म हम्म।
उनके लिए लोगों का लोगों का प्रेम जागेगा, उनके प्रति लोगों के प्रति तमाम सारी चीज़ें अच्छी होगी, उन लोग उन पर विश्वास, उन राजनेताओं पर विश्वास करेंगे, तो सकारात्मक प्रभाव इन सबका पड़ेगा करके, और उसका लाभ आम जनता को भी मिलेगा, राजनीतिक लोगों को भी मिलेगा, शिक्षा के क्षेत्र के लोगों को, शिक्षार्थियों को एक काम जरूर करना है।
जी। जी।
किसी तरह के शिक्षा है, कंपटीशन या तो सब लोगों को करना चाहिए, न कि शिक्षा के लोगों को।
हम्म हम्म।
वैदिक मंत्र है और पुराना, ये खुद जिस जिस मंत्र को ब्रह्मा जी ने दिया हो,
जी।
और उन लोगों ने इस मंत्र को जप किया जो आज भी शरीर से धरती पर नहीं है, लेकिन नाम से धरती पर हैं, और उनको उनका हम पूजा करते हैं। श्रीम ह्रीम सरस्वतये स्वाहा, श्रीम ह्रीम सरस्वतये स्वाहा। ये अगर आपने नौ दिन जप कर लिया, दो तारीख से लेकर के और नौ तारीख तक, तो आपको दिखाई देगा कि हमारे अंदर सकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न हो रही है, हमारी आर्थिक स्थिति में आने वाले समय में भी लाभ मिल रहा है।
जी।
इसको जब काफ़ी समय तक करना चाहिए। 48 मिनट तो, तो कम से कम करिए, 24 प्लस 24 24, तो 48 मिनट का तो जब जरूर करिए, उससे ज़्यादा भी अगर आप जप कर सकते हैं तो एक अच्छी सी बात हो सकती। दूसरी, आर्थिक मामलों के लिए भी अच्छा है, विद्यार्थियों के लिए शिक्षा के लिए अच्छा है, जो लोग नौकरी करते हैं, जो लोग रोजगार करते हैं उनके लिए भी अच्छा है। और सबसे ज़्यादा ये है ती, तीनों देवियां हैं, महालक्ष्मी भी है, माँ सरस्वती भी है और महाकाली भी है।
जी। हाँ, हाँ। जी।
तो आप सत्ता को प्राप्त करने में भी सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो सभी को इस मंत्र का जप करना चाहिए।
बिल्कुल, तो सभी को इस मंत्र का जप करना चाहिए। लगभग संपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंची पंडित जी, लेकिन चलते चलते आखिरी एक सवाल और करना चाहूंगी। हर किसी को इंतजार होता है जिनके घर में छोटे बच्चे होते हैं और इस दिन बसंत पंचमी से वो पाटी पूजन करवाते हैं, तो चलते चलते कुछ अगर आप बता दें उन्हें टिप्स, कुछ विधान।
स्वयं सिद्ध मुहूर्त है।
जी जी।
अगर आप उस दिन शिक्षा के लिए कोई काम कर रहे हैं, स्कूलों में एडमिशन आप कराइए, विद्यार्थी को अक्षर दान कीजिए, आप नया व्यापार करना चाहते हैं तो नया व्यापार कर सकते हैं, शादी विवाह की रस्में पूरी हो सकती हैं, एंगेजमेंट उसी दिन होने के लिए स्वयं सिद्ध मुहूर्त, उसमें किसी प्रकार का कोई दोष ही नहीं होता। बसंत पंचमी वाले दिन आप कोई भी सकारात्मक कार्य, मांगलिक कार्य, शिक्षा का कार्य, व्यापार का कार्य, राजनीति का कार्य, जो भी कार्य प्रारंभ करना चाहते हैं जिसका ऋणात्मक उद्देश्य न हो, जिसका उद्देश्य ही धनात्मक हो, लंबे समय तक पारी खेलने का, नए दल में आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो बसंत पंचमी अच्छा दिन है।
जी। बिल्कुल पंडित जी, बहुत बहुत धन्यवाद इन तमाम जानकारियों के लिए। उम्मीद करते हैं कि आपको ये जानकारियां पसंद आई होंगी और आप इसका पूरा लाभ उठाएंगे। और इसी के साथ ही आप सभी को बसंत पंचमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें Insta, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate J M D news flash.